तो सबसे पहले तो ये देख लो <laughs> जिन्होंने नहीं देखी टेक्स्ट बुक कैसी दिखती है, है ना, क्योंकि कुछ लोग होंगे ना जिन्होंने टेक्स्ट बुक खोली नहीं होगी अभी तक। <laughs> कोई बात नहीं, ठीक है। चलो देखो पहले यहाँ पे समझ लो जरा बच्चों अपन कर क्या रहे हैं। इंग्लिश में बहुत सिंपल चीजें हैं, क्या क्या फोकस करना है, क्या आप किन बातों पे, एक तो वो डिस्कस करेंगे, दूसरा पेपर पैटर्न आपको किस तरह का आने वाला है दैट विल डिस्कस, तीसरा रिड्यूस सिलेबस क्या है, इसमें से कौन सा पार्ट आपको नहीं पढ़ना है, that is important, that will mark. चौथा ये कि जो पोएम्स है खास करके वो आपको डिफिकल्ट जाती है, आई थिंक किसी ने पूछा था लास्ट टाइम, तो पोएम्स के थोड़े डिस्कशंस अपन करेंगे। और पोएम्स में इस बार जो नया है एक आपको appreciation of the poem, right, वो लिखने का एक पैटर्न है, that also will discuss, maybe not today, in subsequent lectures, but at least will cover all the important points where you are going to score in your English exam, ठीक है ना। देखो इंग्लिश लैंग्वेज पेपर है, ऑब्वियसली आपको पता ही है कि इसमें फुल मार्क्स तो आपको नहीं मिलने वाले, बट स्कोरिंग जो है आपका मेजर वो ग्रामर, राइटिंग सेक्शन और कॉम्प्रिहेंशन जो सीन वाला है वो तो आपका गारंटेड है कि वहां पे स्कोर होने वाला है, ठीक है। अनसीन तो खैर वो आपके या मेरे किसी के हाथ में नहीं है, वो तो जो आएगा वो आएगा, ठीक है। बट एटलीस्ट जो सीन पैसेजेस है उसके ऊपर अपन फोकस करके अपने जो मैक्सिमम मार्क है वहां पे गेन कर लेंगे, ठीक है ना बच्चों। चलो तो सबसे पहला काम अपन क्या कर रहे हैं कि जो भी रिड्यूस पार्ट है आपका उसको अपन निकाल देते हैं। तो thankfully some someone smart was sitting there in the Maharashtra board for English at least, for all other subjects so you've seen how ridiculous it is, है ना। For English they have removed the chapters. <laughs> There, there are two chapters from the prose section, that is this in the new dress by Virginia Woolf, ये वाला चैप्टर पूरा, हाँ तो फिजिक्स केमिस्ट्री जैसा नहीं है यहाँ पे कि एक एक पैराग्राफ उड़ा है, ऐसा नहीं है। यहाँ पे पूरा चैप्टर निकाल दिया, 1.5 मार्क कर लो सब लोग, 1.5 चैप्टर हटा दिया है। और आपका साथ साथ just let me check confirm once again, why we travel, that is 1.7, ये भी आपका डिलीटेड में है बच्चों, ठीक है ना। ये दोनों पार्ट जो है वो डिलीटेड में, हाँ ये दोनों डिलीटेड में है, new dress by Virginia Woolf and why we travel by Siddharth Raghavan Iyer deleted. Section two में आ जाओ बच्चों, पोएट्री का वाला जो आपका सेक्शन है वहां पर से उन्होंने डिलीट किया हुआ है two point seven and two point eight, last two, she walks in beauty by George Gordon Byron and small towns and rivers by Mamang Desai, Mamang Dai, sorry, right, both of these are deleted. तो चार चैप्टर आपके वैसे डायरेक्टली उन्होंने डिलीट कर दिए। Now when you are marking the deleted part, please pay attention to one very important thing, I'll show it to you on the screen. They have also specified कि जो डिलीटेड पार्ट है वो चैप्टर तो डिलीट कर दिया, उसको क्यों क्यों डिलीट किया वो भी बहुत अच्छी अच्छी बात है, उन्होंने बोला है, बहुत भले लोग हैं। <laughs> But writing skill activities from this chapter, मतलब इस चैप्टर जो टॉपिक डिलीटेड है उसके टेक्स्ट बैक में अगर कोई राइटिंग स्किल एक्टिविटी है तो वो इंक्लूडेड है, वो डिलीटेड नहीं है।
वो सेल्फ स्टडी मान के आपको पढ़ लेना है, ऐसा लिखा उन्होंने, देख लो जरा ध्यान से। बात समझ आ रही है? चैप्टर पूरा डिलीटेड है, चैप्टर से रिलेटेड डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर जो है वो डिलीटेड है, बट उसी टॉपिक का राइटिंग स्किल अगर है, उसी टॉपिक के टेक्स्ट बैक में कोई राइटिंग स्किल का क्वेश्चन है तो वो आपको करना है। That is not deleted. Please make sure that you understand this part. Okay, same way here, see, entire text and comprehension activities of this chapter are omitted, but writing skills are included for self study. Did you get this? And for all four topics they have written the same thing, है ना? अब राइटिंग स्किल्स में क्या-क्या आएगा वो हम लोग डिस्कस करेंगे अलग से, राइटिंग स्किल का एक सेक्शन है पूरा, ठीक है ना? But make sure that you understand कि इन चैप्टर से रिलेटेड आपको कुछ नहीं आने वाला, बट इनके टेक्स्ट बैक में जो राइटिंग स्किल क्वेश्चंस है वो आने वाले। I hope that is clear बच्चों। यस, सो पेपर पैटर्न में क्या-क्या आने वाला है जरा ये देख लो। आपका प्रोज आएगा obviously, that is 34 marks with options, poetry 14 marks with options, writing skills आपका मार्क्स विद ऑप्शन 48 है, मतलब बहुत सारे उसमें ऑप्शनल क्वेश्चंस होते हैं obviously, they'll, they'll give you two topics, उसमें से एक चूज करना है, या दो अलग-अलग राइटिंग स्किल है उसमें से एक चूज करना रहेगा। और नॉवेल एज अ जॉनरा जो इस साल जो आप नया ये एडिशन हुआ है अजीब सा, ठीक है, that is a 16 mark separate question. Okay, total obviously 80, 20 marks आपके जो है वो ओरल एग्जामिनेशन जो आपके कॉलेज में होगा या जो भी इंटरनल आपके इंटरनल असेसमेंट के मार्क्स है उसमें से जनरली अगर आप इंटीग्रेटेड हो तो आपको 17-18 तो वैसे भी मिल ही जाते हैं, 18 मार्क्स समझो जनरली स्टूडेंट्स को मिल जाते हैं। या अगर आपने नॉर्मली पूरा सब अटेंड वटेंड किया है ढंग से, कुछ जो भी इंटरनल थे वो सब किए तो 20 के 20 मिल जाते हैं, उसका टेंशन नहीं है, ठीक है। Now in your within the within these particular questions, within these sections, what type of questions, what format of questions are going to be asked, जरा ये भी एक बार ब्रीफली देख लो, बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं, ब्रीफली एक बार देख लेंगे। जो अपना सेक्शन 1 है, जो प्रोज है, ठीक है, उसमें आपका कॉम्प्रिहेंशन जो आएगा, पहला जो सीन पैसेज है उसमें फिक्स्ड फॉर्मेट है क्वेश्चन का। पहले समझो कि दो दो मार्क के आपके क्वेश्चन होंगे। उसमें first question will be global understanding, that is an overall understanding of the passage, उसके ऊपर बेस्ड रहेगा कि भाई अच्छा एक पैसेज दिया हुआ है, ये किसके बारे में, या इस पैसेज का मैसेज क्या है, या इस पैसेज का एक हाईलाइट या फंडामेंटल आइडिया क्या है, वो पूछ लेगा वो। Then second question will be a complex factual question, means the information will be given in the passage but not directly, it will be an indirect question, indirect information. समझ रहे हो, इनडायरेक्ट इंफॉर्मेशन दिया रहेगा जो आपको उसमें से ढूंढ के अपने वर्ड्स में लिखना है।
Third is interpretation और एनालिसिस क्वेश्चन, which means कि एक व्यू पॉइंट, एक पॉइंट ऑफ व्यू दिया है उस पैराग्राफ में किसी चीज से। For example population of India बहुत ज्यादा बढ़ रहा है, एक ये पॉइंट ऑफ व्यू है, ठीक है, पर आपको उस, उस पैराग्राफ से क्या समझ में आया, आपका इंटरप्रिटेशन क्या है, and what have you analysed from the information given, वो आपको वहाँ पे पूछा जाएगा, राइट। जैसा मैंने एग्जांपल दिया कि पॉपुलेशन के बारे में अगर पैराग्राफ है एंड जैसे अच्छा, uh, do you feel that over population can be an advantage for India, ठीक है, तो आप ऐसा लिख सकते हो ना कि भाई हमारे पास मैन पावर ज्यादा है, हमारे पास लोग ज्यादा हैं, यूथ पॉपुलेशन ज्यादा है, तो हम ज्यादा कमा सकते हैं, या we can be a big bigger economy and all that. That is your interpretation. समझ में आया बात कि जो टॉपिक दिया उसके बारे में आपका क्या एनालिसिस या क्या इंटरप्रिटेशन है। Fourth is your personal response. Now this is very very obvious one, that is personal response की from the topic that is given in the question, in the paragraph, in the passage, they will ask you a personal response question. Suppose like let's say, uh, they have given you a paragraph about harassment of women, ठीक है, इंडिया में बहुत होता है ना सेक्सुअल हैरेसमेंट के हम केसेस वगैरह सुनते हैं, उसके बारे में पैसेज दिया है भाई इंडिया में ये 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 अपने यहाँ केस होते हैं, उसके बारे में आपका क्या पर्सनल रिस्पॉन्स है, या फिर आपके फैमिली में या आपके फ्रेंड के साथ कभी कुछ ऐसी घटना हुई तो आपको कैसा लगेगा, या आपको आपके हिसाब से क्या उसके अगेंस्ट एक्शन होना चाहिए। That is your personal response to that particular question, particular situation. Did you all get this? Yes, that is your personal response type of question. Language study obviously आपका कोई एक, अ, क्या बोलते हैं, नाउन फॉर्म, वर्ब फॉर्म या कुछ और आपके लिंग्विस्टिक टूल्स के ऊपर कोई क्वेश्चन होगा, and vocab also similar. So last two questions are similar, mainly grammar and language study based रहेंगे, ठीक है ना। उसके बाद सेक्शन, फर्स्ट सेक्शन का बी पार्ट, सेकंड पार्ट जो है वो प्योरली ग्रामर रहेगा, प्योरली ग्रामर यानी कि आपका या तो फॉर्म्स लिखने हैं या टेंसेस लिखने हैं, active passive voice, question tag, है ना, अ, या आपके फिगर, अगर कोई पोएट्री है तो फिगर ऑफ स्पीच उसमें आ जाएगा और वो सारी चीजें। एंड एक क्वेश्चन फिक्स रहेगा, स्पॉट द एरर, मतलब कि ग्रामेटिकली इनकरेक्ट सेंटेंस दिया रहेगा और आपको उसको करेक्ट करके लिखना है। क्लियर? ये आपका सेक्शन वन हो गया। सेक्शन टू सेम फंडा, everything if you see the format of the questions are the same, just that ये अनसीन पैराग्राफ होगा। पहला वाला सीन पैसेज होगा, दूसरा वाला अनसीन पैसेज होगा। अनसीन पैसेज के लिए प्लीज मेरी एक रिक्वेस्ट है आप सबसे कि टाइम वेस्ट नहीं करना है, ठीक है। There are books available in the market, वो सिलेक्टेड अनसीन एसयूपी आता है, सिलेक्टेड अनसीन पैसेजेस, नॉनसेंस है, जरूरी नहीं कि उसी बुक में से आने वाला है, ठीक है। They just make a prediction कि हाँ भाई, अ, मतलब पॉपुलर स्टोरीज हैं या पॉपुलर पैसेजेस हैं तो उसमें से वो आपको पूछ सकता है, ऐसा उनका अजम्पशन होता है, but that does not always happen, please remember that, okay.
So don't waste your time with it. Even if you get an unseen passage, the first four questions you can easily write. ठीक है, you can understand what the passage is about. Factual है तो वो तो इंफॉर्मेशन दिया रहेगा, पर्सनल रिस्पॉन्स आपको खुद से ही लिखना है, तो उसके पीछे टाइम वेस्ट करके और पैसेजेस ढूँढने मत जाओ, इंटरनेट पे ढूंढ रहे हो या कोई बुक्स खरीद रहे हो, वो सब मत करना, ठीक है। Unseen passages are simple, don't worry about them. Summary writing of the unseen passage, now this is something that is different from section 1. आप देखो तो सेक्शन, uh, वन, टू का बी क्वेश्चन अगर आप देखोगे तो समरी राइटिंग है, मींस कि आपको कोई एक पैसेज दिया जिसमें 3 या 4 पैराग्राफ्स हैं, आपको उसका शॉर्ट या ब्रीफ में समरी लिखना है अपने वर्ड्स में। हाँ, ये प्रेसी राइटिंग नहीं है, ये समरी राइटिंग है, प्लीज अंडरस्टैंड द डिफरेंस। हम्म, तो ये भी काफी हद तक आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस, किस कॉन्टेक्स्ट में किस तरह से लिख रहे हो, ठीक है। एक चीज यहाँ पर याद कर, इसमें समझ लेना प्लीज, ध्यान में रख लेना, समरी राइटिंग में don't over complicate it, please don't over complicate, okay. मतलब कि इसमें आप ऐसे राइटिंग करने मत लग जाना कि आप मुहावरे, मतलब कि आप इडियम्स एंड फ्रेजेस लिख रहे हो, एनेक्डोट्स लिख रहे हो, ये सब मत करना इसमें। Don't over complicate. Summary writing is only 3 marks. It's not like you have to write one entire page of essay or something. Please remember that. What you are going to do is the, the passage that is given to you. Suppose the passage is 3 paragraphs, right? You write 2 or 3 lines about each paragraph in summary form. बात समझ आई? ठीक है। इसमें ओवर ज्यादा एकदम मतलब कि अपनी, अ, क्रिएटिविटी नहीं डालनी है, क्रिएटिविटी नहीं चाहिए इसमें। जो, जो पैराग्राफ दिया है उसी का समराइजेशन आपको करना है, ठीक है। उसके बाद आता है माइंड मैपिंग। माइंड मैपिंग तो आप लोगों को अच्छी तरह पता है, अपन CHEMISTRY में, फिजिक्स में, कोई भी और सब्जेक्ट में जो अपन चार्ट फॉर्म में या मैप फॉर्म में चीजें बनाते हैं ना, शॉर्ट में, एक फ्लो चार्ट फॉर्म में, राइट, उस तरह से उस पैराग्राफ के आइडियाज आपको एक्सप्रेस करने हैं। तो थोड़ा थोड़ा सा कॉमन सेंस लगा लो, ठीक है, कि आपको थियोरेटिकल पैसेज तो वो देगा नहीं और बोलेगा नहीं कि माइंड मैप बनाओ, सीधी बात है, है कि नहीं। अगर आपको वो माइंड मैप बनाने का क्वेश्चन फिक्स बोल रहा है, जरा कॉमन सेंस यूज करो बच्चों। If they are saying और if they are telling you up front that we are going to be asking you one mind map question, ये तो फिक्स है ना पेपर पैटर्न में। अब ये क्वेश्चन आप मुझे बताओ, जो पैराग्राफ जिसमें साइंटिफिक चीजें होंगी, जिसमें वैल्यूज आएगी, है ना, जिसमें कुछ इंटरप्रिटेशन होंगे, ऐसे ही क्वेश्चन में माइंड मैप बनेगा ना, सही है। तो आपको ज्यादा थियोरेटिकल क्वेश्चन नहीं आने वाला, इतना तो आप समझ गए। अनसीन पैसेजेस में किस टाइप का क्वेश्चन आएगा, जैसे कि मैंने अभी एग्जांपल दिया, पॉपुलेशन ऑफ इंडिया 1991 में इतना था, 2001 में इतना था, 2011 में इतना हुआ। आप माइंड मैप बनाओगे, अच्छा ये ईयर है, ये पॉपुलेशन है, इस तरह से आपने एक चार्ट बनाया, उसका आप चार्ट बना सकते हो। सही बोल रहा हूं? किसी कहानी का आप चार्ट तो बना नहीं सकते। बात समझ आ रही है क्या बोल रहा हूं? या फिर जो डेटा है करेक्ट, तो आपको डेटा वाला पैराग्राफ मिलेगा, ना कि थियोरेटिकल, समझे? या फिर फॉर एग्जांपल मैंने एक छोटा सा आपको पैराग्राफ दे दिया अकबर बादशाह और हुमायूं और बाबर वगैरह के बारे में, तो आप माइंड मैप में क्या बनाओगे कि बाबर का बेटा हुमायूं था, हुमायूं का बेटा अकबर था, बाबर इस साल में आया था, हुमायूं इस साल में आया था, अकबर इस साल में आया था, यही दिया होगा ना पैराग्राफ में, समझ रहे हो बात को? तो इंफॉर्मेशन वाला या डेटा वाला पैराग्राफ आपको इसमें ज्यादा आने वाला है, इतना समझ जाओ, इस पे से आप इंटरप्रिटेशन निकाल लो, समझ गए बात को? ठीक है, इसमें रैंडम थियोरेटिकल पैसेजेस नहीं आएँगे कि कहानी वहानी लिखी हुई है, नहीं, इसमें आपको या तो फैमिली ट्री बनाने को आ जाएगा या कुछ डेटा दिया होगा उसका आप माइंड मैप या एक चार्ट फॉर्म बना लोगे। एकदम क्लियर, सिंपल, बढ़िया, समझ में आया सबको? ओके, अब सेक्शन जो नेक्स्ट आ जाता है, सेक्शन टू का क्वेश्चन थ्री, ठीक है, सेक्शन वन में दो हो गए, एक सीन एक अनसीन, प्रोज पार्ट खत्म। सेक्शन टू आपका पोइट्री है, और ये जो पार्ट है ये थोड़ा यूनिक है, क्या है? एप्रिसिएशन ऑफ द पोएट्री। ये हिंदी में आप लोग शायद स्कूल में लिखते होंगे, हिंदी में कविता का भावार्थ लिखते थे आप, हिंदी में एक टॉपिक आता था भावार्थ, याद है, जिसमें आप लिखते थे ना कि कवि यहाँ पर कहना चाहते हैं कि so and so so and so, बस वही इंग्लिश में है एप्रिसिएशन ऑफ द पोएम, ठीक है। मैं आप लोगों को एग्जाम्पल के साथ बताऊँगा, इनफैक्ट जितने भी पोएम्स आपके सिलेबस में we'll cover all and how to write their appreciation, at least if not all, at least major जितने भी पोएम्स है सारे अपन कवर करेंगे और उनके अप्रिसिएशन कैसे लिखना है वो मैं आपको दिखाऊँगा, ठीक है, सीन वाले सारे। तो यहाँ पर भी आपका जो फॉर्मेट है उसको जरा समझ लो। Sorry, I am having a little dust allergy today. I cleaned my desk and <coughs> so यहाँ पर है first again simple global understanding, मतलब अगेन ओवरऑल आपको fundamental idea of the paragraph ये ध्यान में रखना और इसको आपको जान लेना है। सेकंड इज अगेन इंटरप्रिटेशन और एनालिटिकल और inference type question, personal response third है। Similar, you will find the format is similar, yes. Fourth is poetic device. What is poetic device बच्चों? Poetic device is nothing but your figure of speech. Poetic device is nothing but your figure of speech. Her poem में कोई ना कोई, मतलब कोई ना कोई एक दो क्या, आपको हजार तरह के फिगर ऑफ स्पीच मिलेंगे, ये तो फिक्स है। तो आपको फिगर ऑफ स्पीच पे ये गारंटीड क्वेश्चन है पोएट्री सेक्शन में आने ही वाला, of course. Poetic devices, onomatopoeia, personification, alliteration, simile, metaphor, है ना, मेटोनिमी, ऑल ऑफ दिस, ठीक है। तो उनमें से कोई एक पक्का होगा। जिस बच्चे को कुछ भी नहीं आता वो एलिट्रेशन तो पक्का लिख के आएगा, जो वर्ड रिपीट होता है उसको एलिट्रेशन बोलते हो, पता है ना। सिमिली, मेटाफर और एलिट्रेशन तो सबको आता है, ठीक है, उनके बारे में भी और डिस्कस करेंगे when we discuss the individual poems.
Creativity is compose two lines, ये भी थोड़ा यूनिक क्वेश्चन है। यहाँ पर आपको अपने खुद के दो या चार लाइन कंपोज करने हैं। आपको या तो वो एक टॉपिक बोल देगा, अच्छा वो टॉपिक एकदम भलता नहीं होगा, वो उस पोएम से रिलेटेड होगा, ठीक है। जैसे कि आपके सिलेबस में वीवर्स नाम की एक पोएम है सरोजिनी नायडू की, आपने अगर पढ़ी हो तो, ठीक है। It's about the Indian weavers जो बुनाई करते हैं ना, वीविंग का काम करते हैं अपने स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज है। तो अगर उस पोएम में मुझे आपको क्रिएटिविटी वाला क्वेश्चन पूछना है तो मैं ज्यादा से ज्यादा क्या पूछूँगा कि अच्छा वीवर्स पे ये पूरी पोएम है, आप स्कल्प्टर्स पे दो लाइन लिख के बताओ या चार लाइन लिख के बताओ, समझ रहे हो बात को, ऐसा, या आर्टिस्ट पे या आर्ट पे, क्योंकि उससे रिलेटेड है। मैं आपको भलता कुछ नहीं बोलूँगा, अच्छा वीवर्स पे पोएम है तुम स्काई पे लिखो, ठीक है, ऐसा नहीं आता। तो यहाँ पर क्रिएटिविटी मतलब कि आपको एक जनरल आइडिया रहेगा पोएम पढ़ के और उससे रिलेटेड कोई को छोटा एक सब टॉपिक रहेगा, उस पर दो या चार लाइन लिखनी। अगेन इसमें ज्यादा गालिब नहीं बनना है, हाँ, पता चला सारी क्रिएटिविटी यहीं पे झोंकने लगे, ऐसा नहीं है। जितना लिखा गया दो या चार line, that's it, very simple, and make sure that you write with a rhyme scheme और you write in metre at least, मतलब कि एक प्रॉपर आपका फॉर्मेट हो आपके दो या चार लाइन का राइम स्कीम के साथ में। Is that understood? ठीक है। Again don't over complicate here. Whenever you have these paragraph type questions या जो आपके पैसेज के टाइप के क्वेश्चंस है उसमें ज्यादा क्रिएटिविटी नहीं दिखानी, भले नाम है क्वेश्चन का क्रिएटिविटी, लेकिन ओवर क्रिएटिविटी नहीं दिखानी। कहाँ दिखानी क्रिएटिविटी वो बताऊँगा, ठीक है। यहाँ तक सबको समझा पोएट्री का क्या क्या फंडा है। अभी क्वेश्चन थ्री का बी पार्ट जो है उसमें आपको लिखना है appreciation. Now appreciation by itself four marks का अच्छा खासा लंबा मतलब एक बड़ा क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। और यहाँ पर आपको या तो वो एक एक, अ, दूसरा पोएम का ये देगा या अनसीन भी दे सकता है in some cases, but I think they have specified here they will give you scene extract from another poem. मतलब कि दो, एक सेक्शन वन में अलग पोएम होगी जिसके ऊपर पाँच क्वेश्चन है और बी में एक सेपरेट पोएम होगी आपके सिलेबस में से ही, टोटल वैसे भी छह ही है, दो तो डिलीट कर दी, और उसका आपको सिर्फ अप्रिसिएशन लिखना, उससे रिलेटेड और क्वेश्चंस नहीं है। मतलब again you can say like a summary only, but what is the difference that appreciation में you have to write the title of the poem, you have to write about the poet, poet की थोड़ी सी हिस्ट्री होनी चाहिए, एक लाइन, एक लाइन, दो लाइन आपको पोएट के बारे में भी लिखना है, ठीक है। फिर उसके बाद उस पोएम की जो मेन थीम है वो लिखनी है, उसमें जो पोएटिक डिवाइस है जो यूज किया गया है वो लिखना है, उसमें जो राइम स्कीम है वो लिखनी है, उसकी जो टाइप है जो जो टाइप ऑफ पोएम, जैसे बैलड हो सकता है, सोनेट हो सकता है, फ्री वर्स पोएट्री हो सकती है, बहुत सारे अलग-अलग वेराइटीज होते हैं। तो वो कौन से वेराइटी या क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में है कोई पोएम, है ना, where one person asking question and then the poet is answering, वैसे टाइप का क्वेश्चन। तो आपको फॉर्मेट भी लिखना है and in conclusion you have to write कि भाई इस पर्टिकुलर थीम से आपको क्या समझ में आया या क्या मैसेज है। तो इतनी सारी जो फिक्स्ड पॉइंट्स हैं वो आपके सारे अप्रिसिएशन में आने चाहिए। Again I will give you a list in writing of what all points you have to include in appreciation, and there are 6 poems in your syllabus, out of which major at least सारे पोएम्स का हम लोग अप्रिसिएशन भी डिस्कस करेंगे कि इस पोएम का ये अप्रिसिएशन आएगा। तो अगर आपको कुछ नहीं समझ रहा तो आप वो 5 या 6 अप्रिसिएशन 8-8 10-10 लाइन के आप लर्न करके जाना। Is that clear? तो आपके मार्क्स कहीं नहीं जाएँगे क्योंकि उसमें से आने वाला है, सीन में से आने वाला है। Make sure that you understand that scene में से आने वाला है, मैं अप्रिसिएशंस बता दूँगा, आप वो लर्न करके जाना। फेयर इनफ बच्चों? बढ़िया, ओके। तो ये हुआ आपका पोएट्री पार्ट, है ना, सेक्शन 2 खत्म हो गया यहाँ पे, ए और बी डन। सेक्शन 3 आपका है राइटिंग स्किल, जिसमें आप लोगों को बहुत हमेशा डाउट रहता है, क्वेश्चंस रहते हैं। राइटिंग स्किल्स में कैसा है ना, पहली बात तो आपको ढेर सारे ऑप्शंस मिलते हैं, तो चिंता नहीं करनी, ठीक है, ढेर सारे ऑप्शंस मिलते हैं। जैसे कि 4A में you can write either a virtual message और अ स्टेटमेंट ऑफ पर्पस और अ ग्रुप डिस्कशन। ग्रुप डिस्कशन का मतलब ये नहीं कि बोर्ड एग्जाम के टाइम पे आगे पीछे वाले से पूछ के लिखो, कदो, हाँ, जीडी के टॉपिक रहेंगे जहाँ पर you have to, uh, write the point of view, okay, from different perspectives, वैसा होता है। इसमें सबसे इजी लिखना है स्टेटमेंट ऑफ पर्पस। एसओपी लिखना काफी आसान होता है, हम सारे ही डिस्कस कर लेंगे कि किस तरह लिखने हैं, बट अगर आपको चॉइस दी जाए कि भाई तीनों में से कोई एक लिखना है, तो आप ट्राई करना कि आप एसओपी लिखने के ऊपर ज्यादा ये रहो, क्योंकि SOP is a very structured thing. Again इसमें ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है और ज्यादा अपने को क्रिएटिविटी नहीं दिखानी। Is that understood? ठीक है, एसओपी यानी कि स्टेट, इसको मैं एसओपी लिख देता हूं, मैं I will refer to it as SOP from now on, so you will understand. ठीक है, वर्चुअल मैसेज हो गया, एसओपी हो गया, ग्रुप डिस्कशन हो गया, ये पहला होगा। सेकंड इज ईमेल और रिपोर्ट राइटिंग और interview. Again here you prefer, ठीक है, you prefer report writing. Why? Very structured format. Interview में अगेन क्या होता है, थोड़ी क्रिएटिविटी दिखानी पड़ेगी ना आपको कि अच्छा ऐसा मैं बोल दूँ, write an inter, write, uh, write, write an interview between a journalist and a scientist who has recently contributed to the Mars mission.
तो तुमको बहुत सोचना पड़ेगा कि अच्छा वो साइंटिस्ट ने मार्स मिशन में क्या किया होगा, जर्नलिस्ट क्या क्वेश्चन पूछेगा, वो क्या आंसर देगा, तो तुमको ऐसे सोचना पड़ेगा, समझ रहे हो? तो क्रिएटिविटी लगेगी, दिमाग खर्च होगा उसमें। रिपोर्ट राइटिंग में क्या है, तुमको पता है ना कि अच्छा write a report on let's say एक अर्थक्वेक था, तो तुमको एक सोचने के लिए एक स्ट्रक्चर है तुम्हारे पास। अच्छा अर्थक्वेक था, कहाँ पे आया, कितना बड़ा अर्थक्वेक था, रिक्टर स्केल पे क्या मेजरमेंट, कितने डेसिबल का था, कितने लोग मरे, कितने लोग घायल हुए, कौन से हॉस्पिटल लेके गए, और अभी करंटली सिचुएशन क्या है, ये ये पॉइंट्स है। सोचना आसान है। क्या बात समझ में आ रही है मैं क्या बोल रहा हूँ? तो यहाँ पर थोड़ा सा you have to be smart enough to know what to select here. Email, I mean ठीक है, it's not email you all write on a daily basis, you all know how to write, ठीक है, not going to waste your time with emails, but preferably choose report writing because it has a more structured format, it's easier to understand and to interpret for you. Okay, then third is speech or comparing or expansion of ideas. Again here I would suggest that you go for expansion of ideas. I'll tell you all three. Speech is again what? Freestyle. Speech is where they will give you a topic, आपको उसके ऊपर स्पीच लिखनी है। तो आपने सबने स्कूल में किया हुआ ही है ना, सबने किया हुआ। क्या बोलते थे उसको आप, एलोक्यूशन कंपटीशन है ना, स्कूल में सबने किया होगा, है ना, वक्ता प्रत-, वक्तव्य प्रतियोगिता हमारे यहाँ तो हिंदी में जो बोलते हैं, है ना। और कंपेयरिंग क्या होती है, आप फंक्शन को होस्ट कर रहे हो बेसिकली, ठीक है। एमसी बोलते हैं ना, मास्टर ऑफ सेरेमनी, जैसे हमारे यहाँ एमसी बोलते हैं, मास्टर ऑफ सेरेमनी बोलते हैं, वैसे ही यहाँ पर कंपेयरिंग बेसिकली कंपेयर मतलब कि आप होस्ट कर रहे हो। अगेन आपको एक टॉपिक या एक, एक कल्चरल थीम या एक फंक्शन के बारे में दिया हुआ है और उसकी कंपेयरिंग करते वक्त आप क्या-क्या पॉइंट्स कवर करोगे। जैसे आपको पता है अच्छा फिल्म फेयर अवार्ड्स है, अगर आप होस्ट कर रहे हो तो आपको क्या-क्या बोलना है। आप देखते हो ना शाहरुख खान आता है, वो होस्ट करता है, वो ये, ये, ये चीजें बोलता है, राइट। एक एग्जाम्पल दिया मैंने। या आप अपने स्कूल का, और जनरली वो आपको हमेशा क्या बोलेंगे कि स्कूल का एनुअल फंक्शन, रिपब्लिक डे का फंक्शन, फिफ्टीन अगस्त का फंक्शन, तो आप क्या बोलोगे फिफ्टीन अगस्त के फंक्शन में बताओ। आप कंपेयरिंग करते हो ऑब्वियसली आप क्या करोगे कि, कि जैसे आपने इंट्रोडक्शन दिया पहले, जैसे आप स्टेज पे गए तो आप बताएँगे okay we are all here gathered you know for the celebration of our seventy fifth Independence Day. अभी कितना आ रहा है अपना, seventy seventh I think, seventy seventh Independence Day, right. Then अभी आ रहा है ना रिपब्लिक डे, कल ही, कल ही है शायद, तो कौन सा है, twenty seven, seventy fifth Republic Day है ना अभी, सॉरी नाइनटीन फिफ्टी व्हाटएवर सेवेंटी टू, हाँ। सो, अ, इतने साल हो गए, ये साल में कॉन्स्टिट्यूशन बना था, ये थोड़ी उसकी हिस्ट्री थी, पहली बार नेशनल फ्लैग ऐसे हॉइस्ट किया गया, ये सब आप हिस्ट्री उनके बारे में बताओगे, करेक्ट। फिर आप इंट्रोड्यूस करोगे जो पार्टिसिपेंट्स हैं या जो चीफ गेस्ट है, पहले उसको इंट्रोड्यूस करोगे, so and so on and so forth, right. तो अगेन कंपेयरिंग का पूरा एक फॉर्मेट आपको पता है। एक्सपेंशन ऑफ आइडियाज मैंने क्यों बोला कि ये करो, because वहाँ पर आपको पॉइंट्स दिए रहेंगे, Expansion of ideas में क्या रहेगा बच्चों? They will give you the points readymade, you just have to expand दो, मतलब उन्होंने आपको तीन या चार पॉइंट दिए हुए एक टॉपिक पे, उस, उस पॉइंट को आपको एक्सपैंड करके लिखना है। तो अगेन आपको दिमाग कम खर्च करना पड़ेगा। आप समझ रहे हो मेरी बात? तो again expansion of ideas becomes a simple thing. अगर चार पॉइंट दिए हैं, कोई गधा बच्चा उन चार लाइन को भी एज it is लिख के आएगा तो चार में से एक या दो मार्क तो ऐसे ही ले लेगा, सीधी बात है, समझे? और उसी को एक्सपेंड करके थोड़ा थोड़ा खींच खाच के च्युइंगम की तरह लिख दोगे तो मार्क्स मिल जाएगा। Again it becomes easy for you to write this down, you don't have to think too much, है ना? एंड लास्ट ऑब्वियसली द फोर का डी, क्वेश्चन फोर का सेक्शन डी, जो सब क्वेश्चन डी है, that is either a review or a blog or an appeal, right? Review, blog or appeal, all three are more or less, uh, similar, इतना कुछ बहुत ये नहीं है। A blog I wouldn't suggest. Again, blog is like a lot of creative writing. Unless and until you're very confident, you're extremely confident about your creative writing skills, ठीक है? अगर आप बहुत ही कॉन्फिडेंट हो अपने क्रिएटिव राइटिंग स्किल्स को लेके, तो आप ब्लॉग या स्पीच या ऐसे टॉपिक्स को टैकल करने की कोशिश करना। Otherwise use your common sense, stick to the topics that that have a structure. Again, appeal writing here has a certain structure that we will go through, uh, in step by step, जहां पर अपने पास एक फिक्स फॉर्मेट है और अपन वो फॉर्मेट को चिपक के ही लिखेंगे चीजों, तो ज्यादा बेहतर है। तो ये चार क्वेश्चंस हैं, मैंने आपको ये जो ब्लू में अंडरलाइन किए ये मेरा सजेशन कि आप इस पे फोकस करो, जरूरी नहीं कि हर स्टूडेंट के लिए अप्लाई हो, बट 90% स्टूडेंट्स के लिए definitely these are the easiest possible options. तो अगर आप एवरेज, एवरेज हो या आपको ऐसा है कि भाई मेरे को बहुत ज्यादा क्रिएटिव नहीं सोचना है, मार्क्स लेने सीधा, तो आप इन चारों पे ही फोकस करना। Is that understood? Why I am saying that is, as a student the mistake that you make is you start doing 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, you start preparing 12 different things. आप समझ रहे हो? आपको 12 चीजें प्रिपेयर नहीं करनी है कि आप मैसेज भी प्रिपेयर करके गए, स्पीच भी प्रिपेयर करके गए, कंपेयरिंग भी प्रिपेयर किया, ब्लॉग भी प्रिपेयर किया, रिव्यू भी। ये बेवकूफी नहीं करनी है। आप समझ रहे हो मेरी बात को? आपको ए सेक्शन में से एक चीज पकड़नी है, उसको प्रैक्टिस करना है। बी सेक्शन में से एक चीज, तो आप सिर्फ report writing, SOP, expansion of idea और अपील करके जाओगे तो आपको गारंटी है कि भाई फॉर्मेट यही है। अब ये सवाल मत पूछना, थोड़ा स्टूपिड सवाल है, बट मत पूछना कि सर वो लोग ऐसा कर सकते हैं क्या, स्पीच के साथ अपील दे देंगे और चेंज। नहीं, ये फॉर्मेट दिया हुआ है, महाराष्ट्र बोर्ड की तरफ से दिया है, ठीक है। मतलब कि रिव्यू, ब्लॉग और अपील में से एक ही आने वाला है। ऐसा नहीं होगा कि आप तुम रिव्यू ऑप्शन में छोड़ के गए हो तो वो किसी और क्वेश्चन में डाल के वो कंफ्यूज कर देगा, ऐसा नहीं होने वाला। I all getting my point? So don't waste your time with 12 different writing skills. I hope I have made myself crystal clear here.
Yes, if you're हाँ, if you're using your common sense, do not waste your time with 12 different set of writing skills. Make sure that you focus on four only and smartly करो ना, चार ही आने वाले हैं तो चार के ऊपर फोकस करो, चार एसओपी प्रैक्टिस करो, चार रिपोर्ट राइटिंग प्रैक्टिस करो, वो चलेगा। बट सारे मत प्रिपेयर करने बैठो क्योंकि वो आपके लिए वेस्ट ऑफ टाइम है और बहुत डेंजरस है, क्योंकि एग्जाम के दिन फिर सब मिक्स कर दोगे। I hope this is simple, clear है ना? Okay, one activity you have to attempt from each set. तो जो भी आपको सेट दिया उसमें से एक ही एक्टिविटी आपको करनी है। ये क्लियर हो गया सब बच्चों को, I am sure, है ना? बढ़िया, ओके, बहुत अच्छे। Then last section, your fourth section is your literally, uh, literary genre, which is your novel. ठीक है, अब यहां पर क्या है देखो थोड़ा, complete the activities, activities on history of English novel, activities on, हाँ, अच्छा दो बार पूछा सेम, ये मेरे को समझा नहीं, एक सेकंड रुको। ठीक है, तो इसमें पहले तो ये क्लियर है कि भाई अपना जो टेक्स्ट बुक का सेक्शन फोर है पूरा, है ना, उसमें से चार चैप्टर्स जो है 4.1 टू 4.4, उसमें से ये चार क्वेश्चंस बनेंगे फिफ्थ सेक्शन के, मतलब पूरा यूनिट आपको लर्न करना पड़ेगा वो चार चैप्टर्स। ठीक है, हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश नॉवेल वाला मतलब जो ये फिक्स है कि ये 4.1 में से बनेगा, ठीक है ना, इसमें आपके डायरेक्ट या तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ही होंगे, जनरली तो ऑब्जेक्टिव्स ही हैं। ठीक है, ट्रू और फॉल्स है, ये भी लिखा हुआ है यहाँ पे, फिल इन द ब्लैंक्स या ट्रू और फॉल्स टाइप क्वेश्चन होंगे ज्यादा करके कि आ, किस टाइप की नॉवेल होती है या उसकी हिस्ट्री क्या थी और क्या नहीं। ठीक है, जैसे फिक्शनल राइटिंग है, जॉनर अलग अलग है नॉवेल का, है ना, ओल्ड इंग्लिश में लिखा हुआ है कि और किस टाइम में सेट है, and all those things they will ask you, which does not mean that you have to sit and read novels. Eh? You just read those four chapters, that's more than enough. हाँ, पता चला पूरी शर्लॉक होम्स नहीं पढ़ने बैठना है, वो जो जो टॉपिक दिया वही वही लेके वही जस्ट अच्छे से रीड कर लो, उसको लर्न मत करो, उसको रीड करो और उसके जो टेक्स्ट बैक क्वेश्चंस है उस पर फोकस कर लो। ठीक है ना, जो लास्ट के चार यूनिट हैं, those text back questions you just go through once. If you don't get the answers, we'll discuss them of course, and only those will be asked generally. ठीक है, कुछ नया बाहर से ऐसा सच नहीं पूछेंगे। उसके बाद है आपका सेक्शन बी फिफ्थ का, सेक्शन फोर क्वेश्चन फाइव का सब क्वेश्चन बी। यहां पर है plot, structure, theme, setting, language और character. Again they will not give you the paragraph, they will expect you to know the paragraphs from the given sections. Generally ये 4.2 में से ही आएगा। 4.2 वाला कौन सा है बच्चों आपका? 4.2 वो ब्रैथवेट वाला है, I think so, to sir with love. Yes, to sir with love वाला है ना, तो इसमें से आएगा। और पहला वाला तो हिस्ट्री ऑफ द नॉवेल है, उसमें से आएगा। तो आपके फिक्स्ड क्वेश्चन 5 का ए 4.1 से है, 5 का बी 4.2 से है, और सेम वे आपका 5 का सी, फिफ्थ क्वेश्चन का सब क्वेश्चन सी 4.3 से है, which is 4.3, 4 point, around the world in 80 days. उसके ऊपर फिल्म भी बनी है ना, आई थिंक जैकी चैन है उसमें, जहाँ तक मुझे याद, Owen Wilson and Jackie Chan if I remember. Very famous story, they made one film earlier also on that. It's a real like story of a real person who actually, uh, managed the voyage or voyage, sorry, <clears throat> around the world on, uh, by, by sea, okay, के बारे में। तो उनके भी जो डायरेक्ट, uh, क्या बोलते हैं, uh, कैरेक्टर्स या प्लॉट या थीम, उसके ऊपर क्वेश्चन आएगा, है ना, या नेम अ कैरेक्टर या discuss the personality of a particular character, उसके बारे में आपको 2 मार्क का क्वेश्चन होगा, ठीक है। और फिर नेक्स्ट होगा 4.4, सिमिलर सेम। तो फाइव, फिफ्थ क्वेश्चन का ए बी सी डी ये आपके टेक्स्ट बुक का मतलब आपको दे दिया उन्होंने, पेपर लीक कर दिया, ऐसा हो गया वो तो, ठीक है। आपको पता है अच्छा ये 4 चैप्टर में से 4 सेक्शन आने वाले हैं इस क्वेश्चन के, है ना, तो फिर तो बात ही खत्म हो गई, एकदम सिंपल हो जाता है वो। 4.1234 से आपके 4 सब क्वेश्चन बन गए, और टोटल मार्क्स कितने आप देख लो, 16 मार्क्स है गारंटीड। तो ये आप ऑप्शन में नहीं छोड़ सकते हो, है ना। हाँ, हो सकता है कि वो नॉवेल्स की कुछ, उन नॉवेल्स के कुछ सेंटेंसेस आपके लिए थोड़े से ज्यादा डिफिकल्ट हो, या उसका पर्टिकुलर यूजेज हो गया, या एक कैरेक्टर के ट्रेट्स समझना आपके लिए डिफिकल्ट हो, तो that we can have a discussion on, that is fine, but make sure that you don't leave this in option और समथिंग। आपको ये पार्ट जो है वो कवर करना ही है, क्योंकि ये 16 मार्क यहाँ पे आपके फिक्स्ड हैं कि ये आने वाले, more than writing skills, by the way, है ना, मतलब same, same number of marks, but writing skills में तो फिर भी बहुत क्रिएटिविटी दिमाग लगा के लिखना है, चीजें खुद से लिखनी है। यहाँ तो पता है ना कि किस टॉपिक में से आ रहा है, कम से कम कैरेक्टर्स के नाम, स्टोरी, बेसिक आइडिया, थीम तो लर्न करके जाओगे तो मार्क्स तो ले लोगे। समझ में आ रही बात, है ना। Okay, then, uh, I think so question 5 B C D are memory based. Yes, ये यहाँ पे भी लिखा हुआ है ये लोग ने, पूरा का पूरा मेमोरी बेस्ड है। तो इसमें, अ, आपको पैसेज नहीं दिया जाएगा, है ना। अ, माइंड मैपिंग में जो भी मॉडल आंसर आपके मॉडल पे जो भी मॉडल आंसर की बनेगी वो एग्जैक्ट नहीं मानी जाएगी। Whatever you, you have again a little freedom और margin to write your, write in your own method और own manner. Grammar activities are in activity format, okay.
या I think this is fine paper setters के लिए वो that is fine है ना? सो, ये हुआ हमारा पेपर पैटर्न ये तो हमारा कि क्या क्या क्वेश्चन आने वाले हैं किस फॉर्मेट में और किस चीज में से आने वाले हैं। ठीक है यहाँ तक क्लियर है सब बच्चों को? और हम कौन सी चीजों पे फोकस करेंगे वो भी पता चल गया। अब हम लोग एक एक टॉपिक उठाते हैं और उनके डिस्कशन पे आते हैं। Starting with poems obviously because you all find poems the most difficult to understand ठीक है? तो एक पोएम उठाएँगे उसको पूरा गो थ्रू करेंगे उसके क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे उसके फिगर ऑफ स्पीच डिस्कस करेंगे और उसका एप्रिसिएशन कैसे लिखना है वो भी डिस्कस करेंगे। फेयर इनफ चलो।